मैं फिर कह रहा हूँ कि ये गैर लोकतांत्रिक और गैर समविधानिक बिल जवरन समविधान का और लोकतांत्र का गला घोट करके आज पास किया गया है संसत के अंदर और इसके पीछे का जो प्रमुख कारण है और आज इस बिल के पास होने से ये सावित हो गया कि नरेंदर मोधी जी को अगर किसी से डर है तो उस सक्स का नाम है अरविंद केजरिवाल अर्विंद केजरिवाल के कामों से डरें अर्विंद केजरिवाल ने जो फ्री विजली फ्री पानी फ्री चिकिस्सा फ्री सिक्चा किये जो तमाम योजनाय दिल्ली में लागू की जिसकी वज़ा से आद देश के दूसरे हिस्सों में आम आदमी पार्टी का विस्तार हो रहा है आज उससे घबरा कर ये बिल लाय गया है दिल्ली के अधिकारों को कम करने के लिए लेकिन हम लोग दिल्ली की जनता को बताना चाहते हैं कि ये सारी योजनाय जो आपके हित में हैं वो अरविंद केजरिवाल जी चलाते रहेंगे जैसे पहले थी फ्री विजली की फ्री पानी की फ्री चिकिस्टा की फ्री सिक्षा की महिलाओं के बसकी आत्रा की ये योजनाय चलाते रहेंगे जो आम आदमी पार्टी का पूरे देश में विस्तार हो रहा है सूरत की जनता ने आम आदमी पार्टी के पक्ष में वोट दिया गुजरात में जाके अर्विंद केजरिवाल और आम आदमी पार्टी वहां मुकबला कर रहे हैं पूरे देश में, आज जिस प्रकार से हर राजय के अंदर पंजाब हो, उत्राखंड हो, गुजरात हो, उत्तर प्रदेश हो, हम इनसे मुकाबला कर रहे हैं, भारती जंता पार्टी से मुकाबला कोई कर रहा है, तो अरविंद, केजरिवाल और आम आदमी पार्टी, झाल झाल